g20 की बैठक समाप्त हो चुकी है और इसका जो मेन कंक्लूजन था, मेन एजेंडा था, वो था एक Global alliance बनाना हंगर और poverty के अगेंस्ट में, और ब्राजील जो है इसमें कामयाब रहा है। इसने एक ऐसा अलायंस बना दिया जो पूरी दुनिया में भुखमरी और गरीबी के अगेंस्ट में काम करेगी। तो आइए इस अलायंस के बारे में थोड़ा हम लोग समझते हैं। 2015 में जब तुर्की में g20 की मीटिंग हुई थी तब एक सौ तिरानवे देशों ने जो है सर्वमत से यह स्वीकार किया था कि हम यूएन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को एडॉप्ट करेंगे और 2030 तक poverty और फूड poverty और हंगर के को खत्म करेंगे और फूड सिक्योरिटी और न्यूट्रिशन में सुधार करेंगे। 2030 का यह टारगेट था, लेकिन बीच में कोविड नाइनटीन आ गया तो सभी देशों की अर्थव्यवस्था चरमरा गई और अब धीरे-धीरे उभर रही है, जिसमें प्रमुख रूप से जो ग्लोबल साउथ है उसमें ये काफी ज्यादा महामारी देखने को मिली, ठीक है, काफी ज्यादा जो है इसका दुष्परिणाम वहां देखने को मिला, ठीक है। अभी जो ट्रेंड है उस हिसाब से 622 मिलियन पीपल जो है poverty लाइन से नीचे है, जिनका जो डेली का वो एक्सपेंस है 2.15 डॉलर है। और इस जिस ट्रेंड के हिसाब से सभी देश काम कर रहे हैं तो 2030 तक भी जो है पाँच सौ बिरासी मिलियन लोग जो है poverty लाइन से नीचे रह जाएंगे, मतलब उतना ही जितना 2015 में था। फिर इतना अथक प्रयास करने का क्या फायदा होगा। इसलिए ब्राजील ने ये प्रपोजल रखा और ये पास भी हो गया, काफी सारे देश में इसमें जुड़ गए हैं कि एक Global alliance रहना चाहिए जो भूखमरी और गरीबी के अगेंस्ट में काम करे। इसमें अभी तक इक्यासी देश, 26 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, 9 फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है और कई सारे नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन भी जुड़ चुके हैं, ठीक है। साउथ अफ्रीका का जो ब्राजील है, ब्राजील का ये कहना था कि सबसे ज्यादा जो आ, हम लोगों ने ये पैंडेमिक को झेला है, साथ ही सबसे ज्यादा इतिहास में हमारा ही विस्थापन हुआ है, फोर्स्ड विस्थापन हुआ है, सबसे ज्यादा युद्ध जो है वर्ल्ड वार टू के बाद भी हम ही लोगों ने झेले हैं, इसलिए यहाँ पे ये सारी प्रॉब्लम्स है और इस प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए पूरी दुनिया से भुखमरी को, गरीबी को हल करने के लिए सभी देशों को आगे आना चाहिए। सभी देशों के पास जो भी पॉलिसी चल रही है उन सब में आ, कुछ पॉइंट्स को निकाल के रखा गया, जिसमें 50 पॉलिसीज थी और इस 50 में भी 6 पॉलिसीज को चुना गया जिसमें काम करने की इमीडिएट रूप से आवश्यकता है, जिसको स्प्रिंट्स 2030 का भी नाम दिया गया। ये 6 टारगेट है। स्कूल मिल्स जो स्कूल में प्रोवाइड हो रहे हैं, कैश ट्रांसफर, स्मॉल होल्डर और family farming supporting margin programmes, socio economic inclusion programme, integrated maternal और अर्ली चाइल्डहुड इंटरवेंशन और वाटर एक्सेस कंट्रोल, ठीक है, सॉल्यूशन। इसमें कंप्लीट रूप से सभी देशों को ध्यान देने की आवश्यकता है और इस अलायंस में एक ऐसे प्लेटफॉर्म का निर्माण किया गया जिसमें सभी देश और जो है एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, एक दूसरे का फाइनेंशियली और टेक्नोलॉजिकली जो है अपना सिस्टम प्रोवाइड कर सकते हैं, एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं। साथ ही एक जो है यूनिक फंड बनाया गया, क्योंकि इस प्रोग्राम के संचालन के लिए जो हर साल 2 से 3 मिलियन डॉलर का रिक्वायरमेंट होगा और ये बहुत काफ़ी सारे जो देश हैं वो देंगे और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, यूनिसेफ है, वर्ल्ड बैंक है, ऐसी संस्थाएं जो है आगे आएंगी। तो ये कुल मिलाकर के आज के टाइम में विश्व में एक ऐसा अलायंस का निर्माण किया गया है जिसमें हर देश एक दूसरे की मदद करेगी गरीबी और भुखमरी से निपटने के लिए। भारत में सबसे सराहनीय काम हो रहा है, यहाँ पे जो एनडीए गवर्नमेंट है, बीजेपी लेड गवर्नमेंट है, वो अभी 80 करोड़ लोगों को जो है मुफ्त में राशन प्रोवाइड कर रही है, क्योंकि एक राजा के लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है कि उसकी प्रजा जो है भूखी ना रहे, और ये राजा का पहला कर्तव्य है।